स्वागत है दोस्तों आपका BABA AYURVEDA में, जिसमें आपको आयुर्वेद से संबंधित सभी जानकारियां बतलाई जाती है। और अब आप आयुर्वेद से जुड़ी सभी जानकारियां हमारी वेबसाइट BABAAYURVEDA डॉट कॉम पर विस्तार पूर्वक प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक दुर्लभ जड़ी बूटी से अवगत कराऊंगा, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो में आप जिस पौधे को देख रहे हैं यह है pahadi pyaj, जिसे jangli pyaj व कुंभ प्याज के नाम से भी जाना जाता है। आयुर्वेद में इसकी पहचान गंधना के नाम से की जाती है। इसके अलावा इसे gondla, कवली कांदो, koli kanda के नाम से भी जाना जाता है। आम प्याज की तरह इसकी भी दो प्रजातियां देखने को मिलती है। इसका पौधा पहाड़ी क्षेत्रों में ढलानों व कम पथरीली जगहों पर देखने को मिलता है। pahadi pyaj एक ऐसी वनौषधि है जो बिल्कुल ना के बराबर देखने को मिलती है, इसलिए सरकार ने इसे वनौषधि संरक्षण की श्रेणी में रखा हुआ है। इसे आदिवासी लोग कुंभ प्याज क्यों कहते हैं, यह एक रोचक जानकारी है जिसके बारे में मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा, ताकि यह वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। pahadi pyaj की पत्तियां ज़मीन के ऊपर चारों दिशाओं में फैलती है। इसमें कितनी पत्तियां आती है यह बात मैं अभी तक स्पष्ट नहीं कर सकता, क्योंकि इंटरनेट पर जिस jangli pyaj की इमेज देखने को मिलती है उसमें इसकी पत्तियां गुच्छों में और ज़्यादा होती है, परंतु मैंने अभी तक जितने भी इस pahadi pyaj के पौधे देखे हैं उन सभी पौधों में या तो तीन या फिर चार पत्ते ही देखने को मिले। इन चार पत्तों के बीच में से एक मंजरी निकलती है जिस पर सफ़ेद रंग के फूल, जिनकी पंखुड़ियों के बीच में ललाई लिए हुए धारी होती है, सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं। इन फूलों में छह पंखुड़ियाँ होती है। बाद में इसी मंजरी पर बीज भी लगते हैं। पत्तियों के जमीनी छोर पर बाहर से भूरा और अंदर से सफ़ेद रंग का कंद लगता है, जो प्याज की तरह होता है। इसी कंद के कारण इसे pahadi pyaj कहते हैं। यह एक वर्षजीवी वनौषधि है, अर्थात इसका पौधा सिर्फ एक साल तक ही जीवित रहता है।
आदिवासी लोगों के अनुसार यह ठंडी प्रकृति की होती है। उनके अनुसार यह पहले खून के प्रवाह को तेज करती है और रोगों को नष्ट करती है और फिर शांत करती है। शुरुआत में चाहे यह जो भी असर दिखलाए, परंतु अंत में यह सब शांत करती है। इस कारण इसे ठंडी प्रकृति की माना जाता है। लेकिन आयुर्वेद पर लिखी किताबों में इसे हल्की गर्म प्रकृति की बतलाया है। pahadi pyaj का इस्तेमाल शरीर की सूजन और बादी को दूर करने, पाचन शक्ति सुधारने, पेशाब और मासिक धर्म साफ करने, पेट के कीड़े मारने व बवासीर को जड़ से ख़त्म करने के लिए प्रयोग किया जाता है। आदिवासी लोग इस pahadi pyaj से अपने हथियार घिसा करते थे, जिससे उनके हथियार मजबूत और ज़्यादा समय तक चमकदार व धारदार रहते थे। इसके पानी को वो अपने हथियार बुझाने के काम में लेते थे। पहाड़ी लोगों के लिए यह औषधि नपुंसकता और कामेंद्रिय की कमजोरी के लिए एक अद्भुत और वरदान औषधि है, जिसके बारे में आपको अगली वीडियो में जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों, ये थी मेरी pahadi pyaj अर्थात jangli pyaj ki pahchan व गुणों की जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें। साथ ही यह भी बताएं कि आपकी भाषा में इसे किस नाम से जानते और किस काम के लिए प्रयोग किया जाता है। अगर आप हमारी आने वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको भी प्राप्त हो। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।